गुड इवनिंग, नमस्कार। Agriculture Adda247 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो मेरा नाम है डॉक्टर मीनाक्षी राठी और यहाँ हम अपनी क्लास में मिलते हैं जहाँ हम कंसेप्चुअल biotechnology कर रहे हैं। जी हाँ, हम, अ, यहाँ पर अपनी biotechnology के कंसेप्ट्स की क्लासेस कर रहे हैं। सो फार हमने जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग दोनों ही कवर कर लिए हैं। साढ़े ग्यारह बजे हम मिलते हैं अपने IBPS AFO की क्लास में, जिसमें हम जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग के एमसीक्यूज़ करते हैं। फिर दो बजे अपने इफ्को की क्लासेस में, जहां हम एंटोमोलॉजी के एमसीक्यूज़ प्रैक्टिस करते हैं। और, अ, रात छः बजे, शाम छः बजे एक्चुअली not रात छः बजे जो है हम यहाँ मिलते हैं अपने biotechnology, plant biotechnology की कंसेप्ट्स के साथ। कल हमने क्या किया था? कल हमने लार्ज स्केल कल्चर्स को पढ़ा था कि लार्ज स्केल कल्चर्स के लिए हमें कौन से कौन से बायो रिएक्टर्स चाहिए होते हैं। बैच टाइप होता है जिसमें कोई रिप्लेसमेंट नहीं होती, आपका न्यूट्रिशन जो है आपका ग्रोइंग बैक्टीरिया या ग्रोइंग प्लांट सेल खाता रहता है, कंज्यूम करता रहता है और कुछ टाइम बाद उसमें एक ऐसा स्टेगनेशन फेस आता है जिसमें उसकी पॉपुलेशन और इंक्रीज नहीं होती है। उसके बाद आपके, अ, फर्दर क्या होंगे, अ, कंटिन्यूअस बायोरिएक्टर होते हैं। कंटिन्यूअस बायोरिएक्टर में फ्रेश मीडिया डाला जाता है कंटिन्यूअसली और यूज्ड मीडिया को निकाला जाता है, जिसमें उसकी ग्रोथ नहीं रुकती है। आ, आपके बैक्टीरियल सेल्स जो हैं या प्लांट सेल्स जो हैं ग्रो करते रहते हैं क्योंकि उन्हें फ्रेश मीडिया मिलता रहता है। फिर कुछ मल्टी, अ, यूसेज, अ, बायोरिएक्टर्स थे, यानी कि जब, अ, ग्रोइंग कंडीशन आपके बैक्टीरिया की अलग है और जो प्रोडक्ट आपको उससे चाहिए वो अलग है, अलग, अ, कंडीशन उनको देनी पड़ती है, तो आपको सीरीज़ में बायोरिएक्टर्स का यूज़ करना पड़ता है। अ, तो इस, अ, अ, पर हमने डिटेल्ड चर्चा कल कर चुके हैं। इट्स जस्ट अ रिवीजन कि कल हम क्या कर चुके हैं और आज हम क्या करने वाले हैं। तो आज हम ट्रांसजेनिक प्लांट्स करने वाले हैं। ट्रांसजेनिक प्लांट्स जो ऑलमोस्ट, अ, हम लैब में अच्छे से फ्लरिश कर, कर चुके हैं, डेवलप कर चुके हैं, उनके एग्जाम्पल आज हम देखेंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और पुराने हैं तो आपका तहे दिल से यहाँ पर स्वागत है। तो चलिए अपनी क्लास को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक अड्डा की ऐप डाउनलोड नहीं की है तो अड्डा की ऐप प्लीज़ डाउनलोड कर लीजिए। इसमें आपको अपने एग्ज़ाम से रिलेटेड सारी नोटिफिकेशंस मिलेंगी, आपको क्विज़ प्रैक्टिस करने को मिलेगा और आपको, अ, सारी वीडियोस ऑनलाइन मिलेंगी, तो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। अभी तक अगर अड्डा की ऐप आप लोगों ने डाउनलोड नहीं की है तो इसे डाउनलोड कर लीजिए।
Then coming to the session, session पर आते हैं और बात करते हैं अपने ट्रांसजेनिक प्लांट्स की। तो सबसे पहले ट्रांसजेनिक्स क्या होते हैं? जिनमें किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म से जीन डाला हुआ होता है उन्हें ट्रांसजेनिक कहते हैं। There is a difference between genetically modified and transgenic. यानी कि अगर मैं कोई भी जेनेटिक मॉडिफिकेशन करती हूँ, डीएनए में मॉडिफिकेशन करती हूँ, तो ये सभी प्लांट्स जो है जेनेटिकली मॉडिफाइड, अ, के अंदर आते हैं। और ट्रांसजेनिक का मतलब क्या है, जब अनरिलेटेड ऑर्गेनिज्म से आप वो जीन डाल रहे हैं, डीएनए इंसर्ट डाल रहे हैं, तो वो जीन जो है आपका क्या कहलाता है, वो प्लांट जो आपका कहलाता है वो ट्रांसजेनिक कहलाता है। यानी कि ट्रांसजेनिक भी एक जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म है। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म थोड़ा बड़ा टर्म है, चाहे मैं उसका मॉडिफिकेशन कैसे भी करूं, डिलीशन से करूं, अ, अ, इंसर्शन से करूं, ओवर एक्सप्रेशन करूं किसी चीज़ का, डाउन रेगुलेशन करूं किसी चीज़ का, वो सभी जेनेटिकली मॉडिफाइड में आएंगे। लेकिन अगर किसी अनरिलेटेड, अ, ऑर्गेनिज्म से मैं कोई जीन इंट्रोड्यूस करवाती हूँ तो उसे स्पेसिफिकली ट्रांसजेनिक कहा जाता है। तो एक बहुत थिन लाइन है आपकी जेनेटिकली मॉडिफाइड और ट्रांसजेनिक के बीच। चलिए हर्बिसाइड रेजिस्टेंस की बात करते हैं। ये पहला रेजिस्टेंस प्लांट, अ, जो ट्रांसजेनिक प्लांट बना था वो हर्बिसाइड रेजिस्टेंट प्लांट था। तो कुछ हर्बिसाइड्स होते हैं जिनको हम, अ, किसी वीड के कंट्रोल के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन साथ-साथ वो आपकी क्रॉप को भी नुकसान पहुंचाते हैं। अब हम नहीं चाहते कि वो हमारी क्रॉप को नुकसान पहुंचाए, हम सिर्फ चाहते हैं कि वो हमारे वीड्स को वहाँ से साफ कर दे। तो इसके लिए हमें ऐसी क्रॉप्स डेवलप करनी पड़ेंगी जो उस हर्बिसाइड से रेजिस्टेंट हो। तो यहाँ पर पहला जो ट्रांसजेनिक बना था वो आपका हर्बिसाइड रेजिस्टेंट प्लांट ही बना था। Welcome Pawan and good evening. तो ये हमारी फर्स्ट स्लाइड ही है, ये मत सोचिएगा कितना कुछ हमने पढ़ लिया है, अभी हम फर्स्ट स्लाइड पर ही हैं। हर्बिसाइड रेजिस्टेंस की हम बात कर रहे थे। तो आ, इससे पहले मैंने आपको ट्रांसजेनिक और जीएमओ का डिफरेंस बताया था। तो ट्रांसजेनिक और जीएमओ का डिफरेंस क्या होता है? ट्रांसजेनिक में आपके अनरिलेटेड ऑर्गेनिज्म से अगर जीन लिया है तो वो ट्रांसजेनिक होता है। जेनेटिकली मॉडिफाइड में आप रिलेटेड ऑर्गेनिज्म से भी जीन ट्रांसफर कर सकते हैं, डाउन रेगुलेशन कर सकते हैं, अप रेगुलेशन कर सकते हैं। ये सभी जो है आपके जेनेटिकली मॉडिफाइड के अंडर आते हैं। चलिए आ, बात करते हैं हर्बिसाइड रेजिस्टेंस की। Development of plant resistant to certain biodegradable herbicide was first major achievement from genetical engineer plant. Genetically engineered plant में सबसे पहले जो ट्रांसजेनिक्स बने थे वो हर्बिसाइड रेजिस्टेंट ही बने थे। तो आइए देखते हैं एग्जाम्पल इसका। इसका एग्जाम्पल है आपका ग्लाइफोसेट।
रेजिस्टेंस। तो ये जो ग्लाइफोसेट है, ये ग्लाइफोसेट एक हर्बिसाइड है। कैसा हर्बिसाइड है? ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम हर्बिसाइड है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम हर्बिसाइड का मतलब क्या है? यानी कि ये काफ़ी क्रॉप्स पर यूज़ किया जा सकता है, इसका स्पेक्ट्रम ब्रॉड है, ये काफ़ी वीड्स के कंट्रोल के लिए यूज़ किया जा सकता है। तो ये इसकी जो है खासियत है। और ये करता क्या है? ये आपका एक एंजाइम होता है जिसका बहुत बड़ा सा नाम होता है फाइव इनोल पायरुबाई श्रिंकीमीट थ्री फोस्फेट सिंथेसिस। तो इसको इतना बड़ा नाम जो है, तो इसकी शॉर्ट फॉर्म बना ली गई है E P S P S। तो ये आपका E P S, E P, E P S P S जो है एक एंजाइम है और ये एंजाइम जो है ये ग्लाइफोसेट इस एंजाइम को इनहिबिट कर देता है, यानी कि इसके एक्शन को रोक देता है। तो E P S P S enzyme का जो है इनहिबिशन हो जाता है, इसको फंक्शन नहीं करने दिया जाता, इसको काम नहीं करने दिया जाता, ये ग्लाइफोसेट इसको इनहिबिट कर देता है। आपका जो E P S, E P, E P S P S आपका एंजाइम जो है ये क्या करता है, ये एरोमेटिक अमाइनो एसिड का बायोसिंथेसिस करता है, यानी कि कुछ ज़रूरी आपके अमाइनो एसिड्स होते हैं जो एरोमेटिक होते हैं, वो आपके बेसिकली सेल्स के लिए ज़रूरी होते हैं और ये बायोसिंथेसाइज किए जाते हैं इस एंजाइम के थ्रू जिसका नाम है E P S P S। अगर ये ग्लाइफोसेट जो है, जो केमिकल है, जो हर्बिसाइड है, इसको इनहिबिट कर देगा, इसका एक्शन को रोक देगा, तो आपका जो सेल है वो एरोमेटिक अमाइनो एसिड्स नहीं बना पाएगा। अमाइनो एसिड्स नहीं बना पाएगा तो वो उसकी जो है कमी होने लगेगी और कमी होने लगेगी तो ये जो ग्लाइफोसेट है इसके कारण आपके सेल जो है भूखे मर जाएंगे, क्योंकि इन्हें अपने अमाइनो एसिड्स नहीं मिले जो इनके लिए ज़रूरी थे। तो बेसिकली ये कैसे काम करता है आपका glyphosate? Glyphosate kills the starving cells, ये सेल को भूखा मार देता है जो सेल्स आपके एरोमेटिक अमाइनो एसिड को कंज्यूम करते हैं। तो ये इसका ग्लाइफोसेट का एक्शन है। तो बहुत सिंपल वर्ड्स में है, E P S, E P S आपका जो एंजाइम है उसको ये इनहिबिट कर देता है, जिसके कारण एरोमेटिक अमाइनो एसिड नहीं बन पाते और आपके प्लांट सेल्स जो है मर जाते हैं। और इस तरीके से ये अपने के प्लांट सेल्स को अगर मार देता है तो आपके प्लांट जो है इससे सेंसिटिव होते हैं और इसकी वजह से उन्हें काफ़ी नुकसान मिलता है।
तो अब हमें कोई ऐसी रेजिस्टेंस, हमें ऐसा कोई प्लांट चाहिए जिस पर इस ग्लाइफोसेट का एक्शन ना हो, यानी कि ये ग्लाइफोसेट हमारे प्लांट को नुकसान ना पहुंचा पाए, केवल वीड को नुकसान पहुंचाए। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इसके लिए कुछ स्ट्रेटजीज प्लान कर सकते हैं कि भैया ये वीड के प्लांट को तो ख़त्म कर दे, हम वीड अपने फील्ड पर नहीं चाहते हैं, लेकिन हमारी क्रॉप को नुकसान ना पहुंचाए, हमारी यील्ड को नुकसान ना पहुंचाए। तो इसके लिए पहली स्ट्रेटजी क्या है, पहली स्ट्रेटजी यही है कि आप ओवर प्रोडक्शन करें अपने एंजाइम का, यानी कि एंजाइम का प्रोडक्शन ही बढ़ा देते हैं। कितने एंजाइम को इनहिबिट करेगा, कुछ तो बचेगा और कुछ बचेगा तो कुछ काम भी करेगा। तो आप ओवर प्रोडक्शन कर सकते हैं अपने E P S P S enzyme की। आ, ये किया गया है आपका पिटूनिया हाइब्रिड में, तो हाइब्रिडा में ये किया गया है। E P S P S is over expressed, इसको ओवर एक्सप्रेस किया गया है। ओवर एक्सप्रेस का क्या मतलब है, इसका जो जितना ये प्रोडक्ट बनाता था उससे ज़्यादा प्रोडक्ट ये बना पा रहा है। But it was not enough to tolerate herbicide, लेकिन ये कंडीशन जो है इनफ नहीं थी कि ये इस हर्बिसाइड को फील्ड कंडीशंस में झेल पाए, यानी कि आपका कितना भी ओवर प्रोडक्शन हो जाए, अगर पहले 10 E P S E P S बन रहे थे, आप 20 बना रहे हैं, 30 बना रहे हैं, लेकिन फ़र्क नहीं पड़ रहा है, आपके एरोमेटिक अमाइनो एसिड नहीं बन रहे हैं, जिसके कारण आपके प्लांट को जो है नुकसान झेलना पड़ रहा है। तो ओवर एक्सप्रेशन तो करके देख लिया, लेकिन काम नहीं आया, क्योंकि आपका जो ग्लाइफोसेट है वो उन सभी को इनहिबिट कर पा रहा है और जिसके कारण आपके प्लांट को नुकसान हो रहा है। फिर आपका E P S E P S tolerant to herbicide, यानी कि हम एंजाइम ही ऐसा बनाएं जो इस हर्बिसाइड के टॉलरेंट हो, यानी कि उस पर हर्बिसाइड का इफेक्ट ही ना हो या हर्बिसाइड उसे इनहिबिट ही ना कर पाए। एक ऐसा एंजाइम बना लेते हैं, उसका स्ट्रक्चर में कुछ चेंज कर देते हैं, उसको कुछ इस तरीके का मॉडिफाई कर देते हैं कि आपका जो हर्बिसाइड है आपके एंजाइम को इनएक्टिवेट ना कर पाए, इनहिबिट ना कर पाए। तो इस तरीके का हम E P S, E P, E P S P S आपका जो बनाएंगे जो आपके हर्बिसाइड से टॉलरेंट होगा। म्यूटेंट्स ऑफ एस टिम्फीम्यूरियम, तो mutants of S typhimurium and E coli showed tolerance to glyphosate. तो कुछ म्यूटेंट्स थे आपके एस टिम्फीम्यूरियम के और ई कोलाई के, जिन्होंने अपनी टॉलरेंस शो की थी ग्लाइफोसेट के, यानी कि ग्लाइफोसेट की प्रेजेंस में भी वो काम कर पा रहे थे, वो टॉलरेंस शो कर रहे थे। तो ये कैसे हुआ था? ये म्यूटेशन के वजह से हो पाया था, यानी कि कुछ इस तरीके की म्यूटेशंस आपकी इस जीन में हुई थी जिसके कारण ये इससे टॉलरेंट बन गया, और टॉलरेंट बन गया तो ग्लाइफोसेट की प्रेजेंस में भी ये अपना काम कर पा रहा था, ग्लाइफोसेट इसको इनहिबिट नहीं कर पा रहा था। तो ये काम तो कर रहा था, पर यहाँ पर भी एक प्रॉब्लम थी। क्या प्रॉब्लम थी कि ये जब आपका जो है सोयाबीन और टबैको और टमाटो तीनों में ही इसको एक्सप्रेस करवाया गया, एक्सप्रेस भी हो गया, लेकिन लैब कंडीशन तक तो बात बहुत ठीक ठाक चल रही थी। जैसे ही जो है आपकी इन प्लांट्स को फील्ड में उतारा गया तो देखने को मिला कि इनमें ग्लाइफोसेट रेजिस्टेंस तो है, टॉलरेंस तो है, लेकिन वो इतनी अच्छी नहीं है कि आ, हमारी पैदावार को बचा पाए। तो इसकी वजह से ये वाली स्ट्रेटजी भी जो है ऑलमोस्ट फेल हो गई। आ, पवन, आ, जितना भी मैं आपको जेनेटिक्स, प्लांट ब्रीडिंग, biotechnology करवा रही हूँ, ये किसी भी M.Sc एंट्रेंस के लिए काफ़ी रहेगा, क्योंकि काफ़ी सारे तो हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लेते हैं अपने सेशंस में। जब हम आपका जो है IBPS AFO का क्लास होता है सुबह साढ़े ग्यारह बजे, हम MCQs प्रैक्टिस करते हैं। जितने कंसेप्ट्स हम यहाँ पर ले रहे हैं ऑलमोस्ट ये इनफ होगा। आ, लेकिन अगर आप तैयारी IARI की कर रहे हैं तो ये इनफ नहीं होगा। बाकी सभी यूनिवर्सिटी के लिए ये बिल्कुल आपके आ, मतलब up to the mark syllabus है, इसी में से ऑलमोस्ट आएगा, नो डाउट। तो ये पूरा जो है आपका किसी भी एंट्रेंस के लिए प्रिपरेशन करवा सकता है। लेकिन आ, फिर से मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप IARI के एंट्रेंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो वहाँ सिलेबस थोड़ा सा ज़्यादा आता है, क्योंकि थोड़ा सा लेवल उनका जो है डिफ़िकल्ट होता है। इनसे भी आएगा, ऐसा नहीं है कि इनसे नहीं आएगा, लेकिन वहाँ पर सिलेबस थोड़ा ज़्यादा है, उस पर कुछ एक्स्ट्रा टॉपिक आपको करने पड़ते हैं, कुछ एडवांस्ड टॉपिक आपको करने पड़ते हैं। तो IRI के लिए ये इनफ नहीं रहेगा, बाकी हर यूनिवर्सिटी के लिए इतना इनफ है। चलिए, good evening Avisha and welcome to the session.
तो ये आपका E P S E P S tolerance herbicide भी बनाया, पर काम ये भी नहीं आया, क्योंकि इन प्लांट्स ने टॉलरेंस लैब में तो शो की थी लेकिन फील्ड में शो नहीं की, और जब तक फील्ड में शो नहीं कर रहे हैं तो हमारे फार्मर के किसी काम की चीज़ ये है ही नहीं। तो फिर तीसरी स्ट्रेटजी आई। तीसरी स्ट्रेटजी में क्या हुआ, production of enzyme which inactivates glyphosate, यानी कि हम कुछ ऐसे एंजाइम बनाएं कि जो आपके ग्लाइफोसेट के मॉलिक्यूल्स हैं जो आपके प्लांट में एंटर करते हैं, इन्हीं को इनएक्टिवेट कर दें। अगर हम ग्लाइफोसेट को पहले इनएक्टिव कर देंगे तो आपका ग्लाइफोसेट जो है आपके अगले जो एंजाइम है E P S P S उसको इनहिबिट नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो पहले ही इनएक्टिव हो चुका है। तो ये कंडीशन जो है ज़्यादा बेटर सूट की। इसमें क्या हुआ, glyphosate is metabolised by enzyme जिसका नाम है जी ओ एक्स, गोक्स। तो ये गोक्स एंजाइम जो है ये ग्लाइफोसेट को मेटाबोलाइज कर देता है, डाइजेस्ट कर देता है। गोक्स की फुल फॉर्म क्या है, glyphosate oxidoreductase. Glyphosate oxidoreductase जो है इस एंजाइम का नाम है। ये एंजाइम क्या करता है, ये ब्रेक डाउन कर देता है आपके ग्लाइफोसेट को एंड अमाइनोमिथाइल फोस्फोनिक एसिड को। तो ये इसका जो है तोड़ देता है, डाइजेस्ट कर देता है। अब आपका ग्लाइफोसेट ही नहीं बचा, ये ग्लाइफोसेट जो है डाइजेस्ट हो चुका है। तो अगर ग्लाइफोसेट नहीं बचा है तो ये आपके जो E P S P S enzyme है उसको इनहिबिट नहीं कर पाता, वो बच जाता है। The GOX has been isolated from an bacteria which is called Achromobacter. Achromobacter species से ये जो है एंजाइम लिया गया है जो आपके ग्लाइफोसेट को डाइजेस्ट करता है। ठीक है, तो अगर आपका ग्लाइफोसेट जो है डाइजेस्ट हो गया है, ग्लाइफोसेट जो है आपका ये आपके जो E P S P S enzyme था उसको इनहिबिट करता है, राइट। और इनहिबिट के कारण जो है आपके प्लांट सेल्स मर जाते हैं, प्लांट को नुकसान होता है। तो यदि अगर मैं इस ग्लाइफोसेट को डाइजेस्ट कर देती हूँ और दूसरे प्रोडक्ट्स में चेंज कर देती हूँ तो ये E P S P S enzyme को इनहिबिट नहीं कर पाएगा, प्लांट सेल सुरक्षित रहेंगे और आपको भरपूर पैदावार देंगे। एग्जाम्पल क्या है इसका, राउंड अप रेडी मेज आपको जो है अवेलेबल होती है। राउंड अप रेडी का क्या नाम है, आ, क्यों नाम रखा गया है इसका? क्योंकि जो आपका ग्लाइफोसेट हर्बिसाइड है, ये आपका ग्लाइफोसेट हर्बिसाइड राउंड अप के नाम से मार्केट में मिलता है। ग्लाइफोसेट आपका हर्बिसाइड जो है मार्केट में राउंड अप के नाम से मिलता है और ये मेज जो है ये इस राउंड अप से इफेक्ट नहीं होती है, इस पर इसका कोई इफेक्ट नहीं होता है, इसलिए इसका नाम राउंड अप रेडी रखा गया है। Round up ready maize which was developed by Monsanto company. Monsanto company ने इसको डेवलप किया है। Good evening Girish, Mastram, Akash and Lopa, welcome to the session. Jat दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो इस पर मैं आपको चलो आज एक जोक सुना देती हूँ। मेरे दादाजी मुझे ये जोक बहुत सुनाते थे जब मैं छोटी थी। सो, एक जाटों का गांव था, तो जाटों की लैंग्वेज जो है रफ होती है, जाटों को रफ लैंग्वेज के लिए जाना जाता है। तो साइड में गांव दूसरा था जिसमें पंजाबी पंजाबी रहते होंगे जो बहुत रेस्पेक्टफुली बोलते थे एक दूसरे से। तो जाटों में भाई पंचायत हुई कि भाई दूसरे गांव के लोग ना बहुत रेस्पेक्टफुली बात करते हैं और अपने गांव की लैंग्वेज अच्छी नहीं है, जिससे हमारी इमेज खराब होती जा रही है, तो क्या करना चाहिए? तो पंचायत में डिसाइड हुआ कि आज से हम सभी को जी लगाकर बोलने वाले हैं। तो आज से हम सभी को जी लगाकर बोलेंगे, पूरे गांव में आप ये बात फैला दीजिए। अगले ही दिन क्या हुआ, दो लोगों की फिर से लड़ाई हो गई, फिर से पंचायत हुई। पंचायत में कहा गया कि भाई साहब इन्होंने तो मुझे गाली दे दी, आप लोगों ने तो कल से बोला था रेस्पेक्टफुली बोलना है। तो फर्स्ट वाले ने जवाब दिया, मैंने सारी गालियों के पीछे जी लगाया था, मैंने कोई रूल आउट नहीं किया है। तो ये जो जोक है ये मेरे दादाजी मुझे हमेशा सुनाते थे। That means जाटों की लैंग्वेज जो है रफ है और रफ ही रहने वाली है, चाहे हमें गाली के पीछे जी लगाना पड़े, राइट। तो चलो जाट धर्म को अपनाते हुए जाट दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं मस्तराम को, और इसके साथ साथ आप लोगों को एक जोक भी सुनने को मिल गया है जो मैं बचपन से सुनती आ रही हूँ। चलिए, आकाश पूछ रहे हैं क्या ये सेशन एएफओ के लिए ज़रूरी है? नहीं, सिलेक्शन नहीं चाहिए तो ज़रूरी बिल्कुल नहीं है। <laughs> It is not one of the major subject. Plant biotechnology आपका मेजर सब्जेक्ट नहीं है। uh, कुछ ही क्वेश्चन आपके plant biotechnology से आएंगे, पर मेरा कहना यही है कि आप बुक्स ऑलरेडी पढ़ते हैं, एग्जाम्स ऑलरेडी देते हैं, तो अगर आपको केवल लाइक इन क्लासेस से दो चार क्वेश्चन अगर आ जाते हैं तो कोई बुराई नहीं है, कोई हर्ज नहीं है इनको अटेंड करने में, क्योंकि आपको एक्स्ट्रा कुछ नहीं करना है, जस्ट अपना फ़ोन लेके बैठना है, सुनना है, जितना याद रह जाए अपना मार्क करके आ जाइएगा, क्योंकि आपका plant biotechnology से कोई एक आधा क्वेश्चन, दो चार क्वेश्चन मैक्सिमम, इससे ज़्यादा आपका plant biotechnology AFO में नहीं आता है। लेकिन अगर आप प्रिपरेशन करेंगे एफसीआई के लिए और प्लांट साइंसेस के लिए या फिर आपका जो पेस्ट ये क्वारंटीन और पेस्ट मैनेजमेंट वगैरह के भी एग्ज़ाम होते हैं, आपके सीड के एग्ज़ाम भी होते हैं, सीड एनालिस्ट वगैरह के, उनमें जो है इन पोर्शन से आता है। ठीक है, तो एएफओ में ऑफ कोर्स इससे कुछ ही क्वेश्चन रहते हैं, ये मेजर सब्जेक्ट में काउंट नहीं किया जा सकता है। सीबी टू टेक्निकल फसाई कब होगा? बहुत जल्दी होगा Mahesh, don't worry about it, plannings चल रही है एंड प्रोबेबली मतलब मंडे से लेट तो नहीं होगा, मंडे से आप या उससे पहले ही आपकी जो है सीबीटी टू की क्लासेस शुरू हो जाएंगी। लोपा बता रही हैं इस बार बायो, plant biotechnology से दो क्वेश्चन आए थे। We all are waiting for FSSAI notification Lopa, हम सभी लोग वेट कर रहे हैं क्योंकि हर साल इसकी नोटिफिकेशन मार्च या अप्रैल में आ ही जाती है। इस बार दे आर लेट क्योंकि अप्रैल भी आपका जो है आधा जा चुका है। तो देखते हैं जैसे ही नोटिफिकेशन आएगी we will gear up. लेकिन आपका फसाई में ये ज़्यादा आता है, plant biotechnology उसमें आपका मेजर सब्जेक्ट आता है। तो फसाई के लिए अगर आप पहले से प्रिपेयर कर रहे हैं, आप चाहते हैं कि मुझे फसाई में ही जाना है भाई, फसाई नहीं सॉरी एफसीआई में ही जाना है, तो उसके लिए biotechnology, जेनेटिक्स, प्लांट ब्रीडिंग ये वाला पोर्शन आपका प्लांट साइंस का पोर्शन ज़्यादा आता है। तो उसके लिए आप ऑफकोर्स इन क्लासेस को ज़रूर अटेंड कीजिए। चलिए, तो राउंड अप रेडी हो गया और हम भी रेडी हो गए, तो चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। कुछ इंसेक्ट रेजिस्टेंस, इंसेक्ट रेजिस्टेंस के बारे में आप सभी को जानते हैं। क्राइजीन का आपका बेसिक फॉर्मूला है, आ, सबसे ज़्यादा यूज़ की गई इंसेक्ट रेजिस्टेंस इसी के अगेंस्ट है। तो आ, काफ़ी कुछ इसके बारे में आपको पता होगा, कुछ जो नहीं पता होगा वो मैं बता दूंगी, डोंट वरी। तो क्राइजीन जो है आपकी बैसिलस थुरिंजिएंसिस से ली गई है, ये आप सभी को पता ही होगा। It produces a protein which forms crystalline inclusions. ये एक प्रोटीन बनाता है जिससे क्रिस्टलाइन इंक्लूजन्स बनते हैं आपके इन द बैक्टीरियल स्पोर्स, आपके बैक्टीरियल स्पोर्स में। Cryogene is grouped into 18 classes. आपकी uh, बहुत सारी क्राइजीन्स होती हैं, तो क्राई 1 2 3 ए बी सी डी बहुत सारी इसकी क्लासेस होती हैं। लगभग 18 क्लासेस में अभी तक इसको बांटा जा चुका है। और इसका जो प्रोटीन साइज है वो कितना होता है, 130 किलो डाल्टन से 70 किलो डाल्टन तक यूज़ किया, मतलब इसका प्रोटीन जो है देखने को मिलता है। तो 130 टू 70 किलो डाल्टन्स तक आपका इसका प्रोटीन साइज वेरी करता है।
चलिए देन आपके यहाँ पर ये क्लासेस जो है ये आपको याद करनी है। जब मैं ग्रेजुएशन में थी तो मैं इन क्लासेस को अक्सर भूल जाती थी, कौन सी क्लास में कौन सा इंसेक्ट का इन रेजिस्टेंस है, तो ये अक्सर पूछ लिया जाता है एग्जाम्स में और ये आपको याद होना चाहिए। तो इसमें पहला क्या है, इसमें क्राई वन जीन है, cry one A, cry one A जो है उसके फिर सब स्ट्रेन्स भी हैं, cry one A A, cry one A B, cry one A C. तो क्राई वन ए जितने भी हैं, चाहे ए हैं चाहे बी है चाहे सी है, ये सभी आपके लेपिडोप्टेरन इंसेक्ट्स जो हैं उनको ही कंट्रोल के लिए काम आता है। तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए लेपिडोप्टेरन इंसेक्ट्स के एग्जाम्पल, फेमस एग्जाम्पल कौन से कौन से हैं जिनके खिलाफ हमने क्राई वन जीन को यूज किया है। फटाफट से बताइए, तब तक मैं आपको टेबल रीड करती हूँ। चलिए, क्राई वन ए, क्राई वन ए जो है, चाहे उसका सब क्लास ए हो, बी हो, सी हो, ये सभी जो है आपके लेपिडोप्टेरन इंसेक्ट के को टारगेट करते हैं, उनके जो है ये कंट्रोल के लिए काम आते हैं। Then cry one B gene है, क्राई वन बी जीन भी आपका लेपिडोप्टेरन करेगा, क्राई वन सी भी लेपिडोप्टेरन करेगा, डी भी और ई भी, यानी कि क्राई वन ए से लेकर ई तक सभी जो है आपके लेपिडोप्टेरन इंसेक्ट्स को ही टारगेट करते हैं। तो इसको याद रख लीजिएगा, क्राई वन जीन जो है चाहे ए से लेके ई तक सभी का जो टारगेट है वो क्या है, आपका लेपिडोप्टेरन इंसेक्ट है। लेपिडोप्टेरन इंसेक्ट्स में कौन से आते हैं आपकी बटरफ्लाइज एंड मोथ्स आती हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल क्या देंगे, आपकी जो पिंक बॉल वॉर्म है जो कॉटन में होता है, स्पॉटेड बॉल वॉर्म है कॉटन में होता है, डायमंड बैक मोथ है, जितने भी आपके लेपिडोप्टेरन इंसेक्ट के लार्वे हैं जो इस पर फीड करते हैं वो इस जीन के जो प्रोडक्ट होते हैं वो टॉक्सिन प्रोडक्ट्स होते हैं जिनके कारण वो मौत हो जाती है उनकी और हमें कोई इंसेक्टिसाइड नहीं छिड़कना पड़ता, हमारी क्रॉप जो है इनसे बच जाती है। चलिए देन आ, फिर आपकी जो है क्राई टू जीन आती है। अभी तक हम क्राई वन जीन पढ़ रहे थे। क्राई वन टू जीन में क्राई टू ए जो है आपकी लेपिडोप्टेरन एंड डिप्टेरन दोनों के लिए ही यूज की जाती है, यानी कि आपकी बटरफ्लाई और मोस के लिए भी और डिप्ट्रा के जो आपकी फ्लाइज होती हैं उनके लिए भी जो है ये यूज की जाती है। उसके बाद क्राई टू बी जो है आपकी डिप्ट्रा ऑर्डर के उसके लिए की जाती है, कंट्रोल के लिए की जाती है। उसके बाद क्राई थ्री आ जाता है। तो क्राई टू और के दो ही वेरिएंट्स है, cry two A, cry two B. Cry two A lepidopteran and Diptera दोनों के लिए यूज की जाती है। क्राई टू बी आपकी केवल डिप्ट्रा के लिए यूज की जाती है।
Then cry three A, cry three A आपकी कोलियोप्ट्रा यानी कि बिटल्स के लिए यूज की जाती है। तो क्राई थ्री ए से लेके cry three B, cry three C यानी कि क्राई थ्री जो है आपकी कॉलियोप्ट्रा और बिटल्स के लिए यूज होती है। क्राई वन आपकी लेपिडोप्टेरन के लिए है, क्राई टू डिप्ट्रा के लिए है, क्राई थ्री कॉलियोप्ट्रा के लिए है, बिटल्स के लिए है। उसके बाद आपकी आती है cry four and cry four A and four B. तो cry four A and four B फिर से आपके डिप्ट्रा के लिए की जाती है और फिर आपकी आती है cry four C, cry four C भी आपकी डिप्ट्रा के लिए की जाती है। तो क्राई फोर जो है आपकी डिप्ट्रा ऑर्डर के लिए की जाती है, चाहे वो ए हो, बी हो, सी हो। उसके बाद आपकी क्राई फाइव और क्राई सिक्स जो है ये लेटेस्ट जीन है और ये निमेटोड रेजिस्टेंस के लिए यूज की जाती है। तो cry four and cry five जो है आपकी निमेटोड्स के लिए यूज की जाती है। ठीक है, तो बहुत सिंपल सा है। क्राई वन आपकी लेपिडोप्टेरन के लिए है, क्राई टू लेपिडोप्टेरा, डिप्ट्रा और डिप्ट्रा दोनों के लिए है। उसके बाद क्राई थ्री जीन कॉलियोप्ट्रा के लिए है, क्राई फोर जीन फिर से डिप्ट्रा के लिए है, cry five and cry six gene nematodes के लिए है। तो इन क्लासेस को याद कीजिएगा, ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि कौन सी क्राई जीन किसको जो है कंट्रोल के लिए यूज की जाती है। चलिए फिर आपका इसका टॉक्सिन एक्शन आता है। क्या इसका टॉक्सिन एक्शन रहता है? इसके जो क्राई प्रोटीन्स हैं, cry proteins are ingested by your insect, यानी कि ये क्राई जीन जो है आपके प्लांट में एक्सप्रेस होगा और अपना प्रोटीन बनाएगा। ये प्रोटीन आपके प्लांट में बन चुका है, जैसे ही इंसेक्ट इसके ऊपर आएगा और इस प्लांट को खाएगा तो ये प्रोटीन उस इंसेक्ट के अंदर भी चला जाएगा। अब जब ये प्रोटीन इस इंसेक्ट के अंदर जाता है, इंसेक्ट के मिड गट के अंदर ऐसी कंडीशंस होती हैं जो इस प्रोटीन को डाइजेस्ट कर पाती हैं, यानी कि इसके टॉक्सिन को रिलीज कर पाती हैं, एक्टिवेट कर पाती हैं। वहीं अगर आप इस प्रोटीन को खाते हैं, आप उस लीफ को तोड़कर खाते हैं, तो क्या होगा, क्योंकि आपके मिड गट में जो है बेसिक या एल्कलाइन कंडीशंस नहीं होती हैं, तो ये जी जो प्रोटीन है ये डाइजेस्ट नहीं होता है, इसका टॉक्सिन रिलीज नहीं होता है और इसी वजह से कोई भी ह्यूमन बीइंग अगर बीटी ब्रिंजल खा रहा है, बीटी कैबेज खा रहा है तो उसको कोई नुकसान नहीं होता है, क्योंकि इसका जो प्रोटीन है वो ह्यूमन गट में एक्टिवेट नहीं होता है। ये केवल इंसेक्ट के गट में एक्टिवेट होता है जहां इसको एल्कलाइन कंडीशंस मिलती हैं। तो ये एल्कलाइन कंडीशंस में जो है डाइजेस्ट होता है, एक्टिवेट होता है। एक्टिवेट होने के बाद जो उसके डाइजेस्ट की लाइनिंग है, एपिथेलियल लाइनिंग है, उसमें पोर्स बना देता है, उसमें छेद बना देता है। उन पोर्स के कारण क्या होता है, इसमें आयंस और वाटर भरने लगता है और धीरे धीरे उसके सेल जो है वो लाइस हो जाते हैं और धीरे धीरे ये इंसेक्ट जो है भूखा स्टार्व्ड होते होते मर जाता है। तो बेसिकली बहुत तड़पा तड़पा के मारते हैं और इसका पाप जो है हमें लग रहा है। <laughs> तो ये आपका जो है टॉक्सिन रिएक्शन है जो आपका क्राइजीन प्रोवाइड करता है। The gut proteases digest the release of the uh, and release the core toxin, core toxin को रिलीज किया जाता है। आपके जो ये प्रोटीन है uh, इसके तीन डोमेन होते हैं, domain one, domain two, domain three. Domain one क्या करता है, formation of pores and ion channels. Domain one क्या करता है, आपके आ, आपके पोर्स और आयन चैनल्स की फॉर्मेशन करता है। डोमेन टू रिसेप्टर को रिकॉग्नाइज करने में हेल्प करता है, जो रिसेप्टर्स होते हैं जहां इसको जुड़ना है उनको रिकॉग्नाइज करने में हेल्प करता है। डोमेन थ्री रिसेप्टर से बाइंड करता है, binds the receptors and affects the channel. जो इसके एपिथेलियल सेल्स होते हैं इनमें पोर्स होते हैं जिसकी वजह से आयन और वाटर भर जाता है और स्वेलिंग के कारण आपका सेल जो है लाइस हो जाता है, फूट जाता है और धीरे धीरे ये प्लांट जो प्लांट नहीं, ये जो इंसेक्ट है ये मर जाता है। तो ये पूरे इसका टॉक्सिन एक्शन है। चलिए, then insect resistance to Cry gene, यानी कि कुछ इंसेक्ट्स ऐसे देखे गए हैं जिन पर क्राइजीन का इफेक्ट बंद हो गया है, उन पर क्राइजीन का कोई इफेक्ट आजकल नहीं देखा जा रहा है, क्योंकि भूखा मरता क्या ना करता। तो ये बात किसी ने सही कही है कि किसी को इतना मत डराओ कि डर ही निकल जाए। तो ये इस इंसेक्ट के लिए सही बैठ रहा है, क्योंकि हमने इतना बीटी यूज़ कर लिया है कि ये इंसेक्ट को फीड करने के लिए कुछ नहीं मिल रहा है। जब इंसेक्ट को फीड करने के लिए कुछ नहीं मरेगा तो वो क्या करेगा, वो इवॉल्व होगा, इवॉल्व होगा और उसमें कुछ इस तरीके के चेंजेस होंगे कि चाहे आपकी प्लांट में टॉक्सिन प्रेजेंट है लेकिन वो टॉक्सिन जो है उसको हार्म करना बंद कर देता है।
वो उससे रेजिस्टेंस शो करने लगता है। तो इन इन इंसेक्ट में जो है रेजिस्टेंस आपकी देखी जा चुकी है, यानी इन पर आपका क्राई प्रोटीन अब ना असर करने लगा है। तो बिल्कुल उसी तरीके से जैसे आप अक्सर ह्यूमंस में या अपने आप में देखेंगे, अगर आप एक दवाई को बहुत टाइम तक ले रहे हैं ना, दस साल तक आपने दवाई ले ली, तो उसकी डोसेज बढ़ानी पड़ती है क्योंकि आपका शरीर उससे यूज टू हो जाता है और इफेक्ट नहीं करता है। तो वही इंसेक्ट के साथ भी होता है। तो आ, काफ़ी सारे इंसेक्ट्स में इसकी जो है रेजिस्टेंस ब्रेक होते हुए देखी गई है। चलिए देन सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन ये है, या तो आप दो या दो से अधिक जो इसकी जीन्स हैं उनको कंबाइन करें ताकि प्रोटीन्स अलग-अलग टाइप के बने और उसमें रेजिस्टेंस ना बन सके। दूसरा क्या करेंगे हम, ऑल्टरनेटिंग प्रोटीन्स को यूज़ करें, यानी कि एक बार क्राई वन ए यूज़ किया है तो दूसरी बार क्राई वन बी यूज़ करें, ताकि एक ही तरीके का प्रोटीन यूज़ नहीं करें, उसको ज़्यादा पता मत लगने दें कि इससे आपको इवॉल्व कैसे होना है। दूसरी चीज़ क्या है, reducing the selection pressure. Selection pressure को रिड्यूस करें, थोड़ा उन्हें भी जो है आ, खाने दें। और जो आपका इकोनॉमिकल पार्ट है, है ना, जो लाइक अगर कॉटन की हम बात करें तो कॉटन का हमारा सीड जो है इकोनॉमिकल पार्ट है, तो कॉटन जो है हमारा वो इकोनॉमिकल पार्ट है, उसकी लीफ से उसकी स्टेम से हमें कोई खास मतलब नहीं होता है। तो यहाँ क्या कर सकते हैं, यहाँ पर जो आपके इकोनॉमिकल इम्पॉर्टेंट पार्ट्स हैं जो आपको अपनी यील्ड के लिए चाहिए, जो आपको अपने यूज़ के लिए चाहिए, उनमें ही केवल उनका एक्सप्रेशन हो, ताकि अगर उन पे अगर फीड करे तो इंसेक्ट मर जाए, दूसरे पार्ट पे अगर फीड कर रहा है तो इंसेक्ट का पेट भी भर जाए, उसे ज़्यादा तकलीफ ना हो। तो आप इसका सिलेक्शन जो प्रेशर है वो कम कर सकते हैं, उसे थोड़ा बहुत जीने दे, थोड़ा बहुत खाने दे, ताकि उसे ज़्यादा गुस्सा ना आए, वो ज़्यादा इवॉल्व ना हो। तो ये इसके जो है प्रोबेबली सॉल्यूशंस हैं जिसको हम ट्राई कर सकते हैं, जिससे ज़्यादा इंसेक्ट रेजिस्टेंस ब्रेक ना हो। चलिए उसके बाद आपका ड्रॉट रेजिस्टेंस आता है। ड्रॉट रेजिस्टेंस के लिए भी कुछ जीन्स हैं, जैसे कि आपकी आर ए बी जीन्स है which is responsive to A B A hormone. A B A hormone के रिस्पॉन्सिव जीन्स जो होते हैं वो एक्टिवेट कर सकते हैं ड्रॉट रेजिस्टेंस के टाइम पर। सॉल्ट रेजिस्टेंस जीन है जो आपके इंड्यूस होते हैं जब सॉल्ट स्ट्रेस आता है। आपके प्रोलीन बायोसिंथेसिस जीन है जो कि प्रो बी ए और प्रो सी जीन है, जिनसे प्रोलीन बायोसिंथेसिस बढ़ जाता है और प्रोलीन आपका ऑस्मोटिक रेगुलेशन में जो है काम आता है, ऑस्मोटिक प्रेशर मेंटेन करने में काम आता है। तो ड्रॉट के लिए भी जो है इन तीन जीन्स का आप यूज़ करके इनको ड्रॉट रेजिस्टेंट बना सकते हैं। तीनों ही जीन्स का यूज़ हम कर सकते हैं, ट्रांसजेनिक प्लांट्स डेवलप कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका जो है एक ट्रांसजेनिक डेवलप किया गया है आ, ड्रॉट रेजिस्टेंस से, उस ट्रांसजेनिक प्लांट में क्या किया गया है, ये जो आपका यहाँ पर ग्लूटामेट है, ग्लूटामेट के लिए आपका एक एंजाइम यूज होता है पी फाइव सी एस। इस, अ, पी फाइव सी एस से यूज होकर जो है आपकी पूरी साइकिल चलती है, जिससे आपका ग्लूटामेट जो है डाइजेस्ट होता है। तो ये जो है आपका, अ, अम, P five C, P five C S जो एंजाइम है, इसकी ओवर एक्सप्रेशन, अ, जो है की गई है, यानी कि इसकी ओवर एक्सप्रेशन अगर हम करें तो ये ज़्यादा एंजाइम प्रोड्यूस होगा, तो, अ, ज़्यादा एफिशिएंसी से ये आपकी पूरी साइकिल चलेगी। और इसमें देखा गया है कि ज़्यादा जो है इसमें आपको, अ, अ, ये सोयाबीन और मोथ बीन से आइसोलेट किया गया एंजाइम है। और इसमें देखा गया है कि जब ये हमने सोयाबीन और मोथ बीन से निकाल कर टबैको में ट्रांसफ़र किया है तो इसमें आठ से, अ, दस से अठारह फोल्ड तक ज़्यादा प्रोलीन बनता है। तो इसमें अठारह से, अ, पर-, अ, फोल्ड तक, अठारह टाइम्स तक जो है ज़्यादा प्रोलीन बनता है। High osmotic potential in plants का रहता है और रूट बायोमास भी ज़्यादा देखने को मिला है। तो जिसके कारण ये प्लांट जो है टबैको प्लांट है जो है ड्रॉट से रेजिस्टेंस शो करता है। तो ड्रॉट से रेजिस्टेंस शो करने का जो रि-, अ, तरीका है वो क्या है, P five C, अ, फोर, अ, सी एस, अ, जो आपका एंजाइम है जिसका नाम है पायरोलिन फाइव कार्बोक्सिलेट रिडक्टेज, इसका ओवर एक्सप्रेशन अगर हम करवाते हैं, अ, तो इसमें जो है ड्रॉट रेजिस्टेंस ये शो करता है, यानी आपके प्लांट को ड्रॉट से रेजिस्टेंस बनाता है, उसके रूट प्रोलिफरेशन अच्छी होती है, उसका ऑस्मोटिक प्रेशर भी बेटर मेंटेन रहता है और उसमें प्रोलीन कंटेंट भी ज़्यादा देखने को मिलता है। तो ये थे कुछ आपके ट्रांसजेनिक प्लांट्स। उसके बाद कुछ क्वेश्चंस हैं, जैसे कि पहला क्वेश्चन आपके सामने है, the controversy regarding the use of BT corn is what? BT corn को यूज करते टाइम कौन सो कौन, कौन सी कंट्रोवर्सी जो है ज़्यादा चर्चित है? Uh, it is potentially harmful for monarch bee, monarch, uh, butterfly जो है आपकी उसके लिए ये हार्मफुल है, ऐसी कुछ चर्चा, uh, आपने सुनी हो, या फिर it is potential allergent to human, या फिर कुछ ह्यूमंस को इसके कारण एलर्जी हो गई हो, या फिर it can contaminate the ground water, या फिर ये ग्राउंड वाटर को कंटामिनेट कर पा रहा है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा बोथ ए एंड बी। इसमें जो है मोनार्क बटरफ्लाई और एलर्जी टू ह्यूमंस कई कई जगह पर नोटिस की गई है कि अफवाह है, वी डोंट नो, बट इनके बारे में जो है काफ़ी चर्चा होती रहती है। तो both A and B will be the answer.
Then starch content of pro, uh, potatoes, starch content of your potatoes can be increased using a bacterial gene. आपके स्टार्च कंटेंट बढ़ सकता है पोटैटो में एक बैक्टीरियल जीन को यूज करके। वो जीन कौन सी है? Sucrose phosphate synthase, ADP glucose pyro, uh, phosphorylate gene, polygalacturonase gene या फिर नन ऑफ द अबव। तो इसका आंसर क्या होने वाला है? Your, uh, starch content can be increased through which bacterial gene? Lopa says B, and yes, B is the right answer. ADP glucose pyrophosphorylation gene का यूज किया जा सकता है आपके पोटैटो में इसके स्टार्च को इंक्रीज करने के लिए। Then which typical fruit crop has been successfully engineered to be protected against lethal virus? Which fruit has been successfully engineered? Uh, fruit में जो है, uh, एक जेनेटिकली इंजीनियर्ड फ्रूट बनाया गया है जो कि एक लीथल वायरस है उसके बचाव के लिए उसमें जो है जेनेटिक इंजीनियरिंग की गई है। तो वो कौन सा फ्रूट है? Passion fruit, papaya, mango, लीची। Passion fruit, papaya, mango, लीची। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होने वाला है? यहाँ पर आपका आंसर होने वाला है पपाया। पपाया में जो है आपका, अ, वायरस है जिसके कारण इसमें ट्रांसजेनिक प्लांट्स बनाए गए हैं जो उस वायरस से इसको बचाते हैं। तो papaya is the right answer. Which of the following metabolites are implicated in stress tolerance? Stress tolerance में कौन से मेटाबोलाइट्स की जरूरत पड़ती है? Proline, betaines, both A and B और citrate. Proline, betaine, both A and B और citrate. Which of the following metabolites are implicated in stress tolerance? Stress tolerance के लिए आपके प्रोलीन और, अ, बीटेन्स दोनों का ही प्रोडक्शन होता है, दोनों ही जो है ओस्मो रेगुलेशन का काम करते हैं, दोनों ही जो है ओस्मो रेगुलेशन का काम करते हैं। आपका ऑस्मोटिक प्रेशर मेंटेन रहता है और आपका जो सेल है वो जो है, आ, शो करता है रेजिस्टेंस ड्रॉट के खिलाफ। तो both A and B will be the answer. तो दैट्स ऑल फॉर टुडे। आज की क्लास में हमने काफ़ी कुछ सीखा है आई गेस ट्रांसजेनिक प्लांट्स में। तो चलिए आज के लिए इतना ही, और, अ, कल फिर मिलेंगे छः बजे अपनी biotechnology की क्लास में, साढ़े ग्यारह बजे आपके IBPS AFO के एमसीक्यूज़ की क्लास में, और दो बजे एंटोमोलॉजी की क्लास में। तो शेड्यूल याद कर लीजिए, जो भी आपके लिए इम्पोर्टेंट हो वहाँ ज़रूर आइएगा। Agriculture Mahapack की कहानी मैं आपको रोज़ सुनाती ही हूँ। इसमें जो है आपके सारे ही पैक्स उपलब्ध होते हैं, यानी कि जितने भी आपके ये पैक्स हैं, चाहे वो Agriculture Foundation है, NABARD है, IBPS SO है, इफ्को है, सभी पैक्स का कंटेंट इसमें अवेलेबल होता है। Video courses, live classes, test series, e books, agriculture से रिलेटेड हर चीज़ जो है आपको यहाँ मिल जाती है Agriculture Mahapack में। तो एग्रीकल्चर के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे NABARD की कर रहे हैं, एसओ की तैयारी कर रहे हैं, अ, Rajasthan JET की कर रहे हैं, यूपी कैटेट की कर रहे हैं, इफ्को की कर रहे हैं, सभी क्लासेस के लिए ये पैकेज जो है वन टाइम पैकेज है, चाहे आप कोई भी एग्ज़ाम पूरे साल देते रहिए, इसमें एग्रीकल्चर का सारा कंटेंट आपको मिलता है। इसका प्राइस जो है 24,000 है, बट डोंट वरी, आपको इतना महंगा नहीं पड़ने वाला है। आपको कोड यूज़ करना है वाई फोर फोर एट और ये आपको लगभग 9000 का पड़ने वाला है। इस कोड के बाद, इस कोड को लगाने के बाद ये आपको केवल 9000 का ही पड़ने वाला है पूरे साल के लिए। जाओ, आपको अलग-अलग नहीं किसी भी एग्ज़ाम का पैकेज खरीदना है, नहीं कोई बुक्स, अ, सर्च करनी है, ना ही इधर से तैयारी करूं उधर से तैयारी करूं। एक पैकेज है, उसमें एग्रीकल्चर का सारा सिलेबस है, तो फटाफट से पढ़ डालिए और अपनी प्रिपरेशन को फटाफट से बूस्टअप कीजिए। Agriculture Adda247 की वेबसाइट पर जाइए और, अ, महापैक आप ले सकते हैं यूजिंग कोड वाई फोर फोर एट, आपकी स्क्रीन पर रेड पट्टी में आपको दिख रहा है। चलिए, और आपके इफ्को के पेड बैचेस, अ, 12 तारीख यानी कि कल से शुरू हो चुके, चुके हैं। अगर आपने इफ्को का फॉर्म नहीं भरा है तो सबसे पहले फॉर्म भर लीजिए, 15 तारीख उसकी लास्ट डेट है। और फिर आपके, अ, अड्डा से जो है पेड बैचेस शुरू हो गए हैं, तो आप उनके लिए अगर एनरोल करना चाहते हैं तो इफ्को के लिए भी एनरोल कर सकते हैं। उसके लिए भी आपको सेम कोड यूज़ करना है which is Y four four eight and you will get the maximum discount. आपको मैक्सिमम डिस्काउंट देखने को वहाँ पर मिलेगा। तो आज की क्लास में इतना ही और फिर मिलते हैं अपनी कल की क्लास में कुछ नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, सुरक्षित रहिएगा। और अब मेरे बाद वर्षा मैम की क्लास है आपकी फॉरेस्ट्री की, तो उनकी क्लास के लिए ज़रूर रुकेगा, वो भी आपके लिए कुछ इंटरेस्टिंग लेकर आने वाली हैं। चलिए, good bye and good night.